कोरोना वारस और इसके नए वेरियंट ओमिक्रॉन की बढ़ते मामलों ने लोगों को सहमा दिया है 24 गंटों के भीतर देश में 32,000 से ज़्यादा केस सामने आये हैं और 116 मौते खुई हैं साथी 10,000 से ज़्यादा मरीज रिकवर भी हो गए हैं ऐसे में कोविट संक्रमतों की संख्या के मामले में महाराष्ट सबसे टॉप पर है इस राज्य में 11,887 कोविट केस दर्च किये जा चुके हैं इसके लावा पश्विम बंगाल में 6,153 दिली में 3,190 और केरल में 2,802 अतमलाडू करनाटक में एक दिन के भीतर हजार से जादा कोविट के केस मिले हैं महाराष्ट में रविवार को कोविट के 11,887 नए मामलों ने एक बाप फिर से टेंशन बढ़ा दी है और इनमें से अकेले मुंबई में ही रविवार को 8,063 नए कोविट के मामले सामने आए हैं वहीं आपको बता दें, उमिक्रॉन संक्मेंट के 50 मरीज सामने आए हैं इसके लावा राज्जे में 24 घंटे के भीतर 9 मौते भी दर्ज की गई हैं वहीं पक्ष्रे मंगाल की बात की जाया तो पक्ष्रे मंगाल में कोरोना मामलों का आकड़ा एक दिन में 6,153 पर पहुँच गया है अकेले कॉलकता ने ही 3,000 का आकड़ा पार कर लिया है ऐसे में पिछले 24 घंटे में शेहर में 3,190 नए मामले सामने आए हैं राजे में 8 मौते भी दर्ज की जा चुकी है इसके साथ ये बंगाल में सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़तर 17,038 हो चुकी है